अगर लड़ना है तो कौन नहीं चाहता? हम तो बताए ना कि हम जब जिला के महासचिव थे तब एमएलए बने थे। फिर एमएलए के बाद एमपी के भी 2002 में हम लड़े जो है जगदम्बी बाबू जब डेट किए थे तो। और अगर जवाबदेही देगा और उनको लगेगा कि नहीं संजय निकाल सकता है या और संजय से कोई बेहतर कैंडिडेट है तो वहाँ तो सीट निकालने की बात है ना कि जो अगला है उसको टक्कर मजबूती से कौन देगा। तो जो टक्कर देगा, हो सकता है संजय यादव से भी कोई मजबूत होगा तो उसको टिकट देगा, वो जीतेगा। और हम लोग पार्टी के वफादार सिपाही में से हैं, पार्टी जो निर्णय लेगा हम पार्टी के साथ हैं। आज तक देखे ना कि लोगों ने कितना लालच दिया, बीजेपी के लोगों ने कितना लालच दिया, कितने लोग बदल गए, कितने लोग लालच में चले गए, आपको मालूम। और बांका मेरा स्थानीय घर है, हमारा नेता पहुंचा था, हमारा ड्यूटी था कि मैंने जो है उसका स्वागत करें हम, और स्वागत किए। और जिस तरह से नेता ने हम लोगों को जवाबदेही दिया, उस पर आज जो है गांधी मैदान में जो रेला लेकर के आए, 500 गाड़ी का काफिला जिस तरह से चला, पूरा बिहार और झारखंड के लोगों ने देखा और देश के लोगों ने देखा। तो अपेक्षा तो हर लोग रखता है। जब हम कुछ नहीं थे, जिला के महासचिव थे, उस समय जो है हमको आदरणीय नेता लालू प्रसाद यादव जी ने गोड्डा से टिकट दिया और सत्रह दिनों में जाकर के हम वहाँ पर फतेह किए और वहाँ से एमएलए बने। मात्र सत्रह दिनों में। हम सोचे भी नहीं थे कि गोड्डा ऐसा जगह से हम एमएलए बनेंगे, क्योंकि आपको भी पता है कि वहाँ में यादवों की आबादी कितना कम है, लेकिन उसके बावजूद भी वहाँ के सारे समुदाय के लोगों ने, सारे गरीब गुरुआ ने मिलकर के सत्रह दिनों में मुझे एमएलए बनने का काम किया। और बांका तो जन जन में है, बांका तो रंग रंग में है। हम समझते हैं कि जो बांका का नौजवानों का आवाज़ है, जो लोगों का आवाज़ है, ये आप खुद दिखा रहे हैं, इसलिए कि हम कुछ नहीं कह सकते हैं। ये निर्णय आदरणीय नेता लालू प्रसाद यादव जी को लेना है और तेजस्वी जी को लेना है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Express News में आपके साथ आशुतोष आनंद। पटना में जनविश्वास महारैली का जो आज प्रदर्शन हुआ और इंडिया महागठबंधन के सभी पार्टियों ने एक एक करके अपनी बातों को रखा और आज का रैली का जो भीड़ था वो देखने लायक था। लग रहा था कि जनता का विश्वास जो है तेजस्वी यादव के साथ है, लेकिन ये विश्वास वोट में कितना बदलेगा ये देखने वाली बात है। फिलहाल हमारे साथ गोड्डा के पूर्व विधायक संजय प्रसाद यादव जी हैं। आज जो जनता पहुंची थी, क्या ये विश्वास वोट में परिवर्तन होगा?
ये सबसे पहले हम धन्यवाद देते हैं बिहार और झारखंड के जनता को, जिन्होंने अपने नेता आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी का और आदरणीय नेता देश के उभरते हुए नौजवानों का धड़कन तेजस्वी यादव जी को, जिस तरह से तेजस्वी यादव जी ने सारे जिला घूर करके और जनविश्वास यात्रा में उन्होंने जिस तरह से घुरा और लोगों को संदेश दिया बिहार के विषय में, और उसी क्षण में जो आनंद फानन में 26 तारीख को यह निर्णय लिया कि नहीं, तीन तारीख को रैली पटना गांधी मैदान में करना है, और 26 तारीख से नेता के साथ साथ सभी लोगों ने आम जनता में पहुँचाने के काम किया कि तीन तारीख की रैली में भाग लेना है। जो बात अभी आप बोल रहे थे कि क्या ये रैली वोट में परिवर्तन होगा, तो हम आपको ये कहना चाहते हैं, चूँकि ये गरीबों की पार्टी, पिछड़ों की पार्टी, अल्पसंख्यक दलितों की पार्टी है, और जब नेता पे विश्वास था और नेता के एक ऐलान पे इतना कम समय में, मात्र चार पाँच दिन के समय में जो जनसैलाब पूरे बिहार झारखंड से यहाँ पे उमड़ा, और जिस तरह से मेघ ने कितना घटा छाया हुआ था, बादल छाया हुआ था, पानी पड़ रहा है कल से ही, टिप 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 पानी पड़ रहा है, उसके बाद भी लोग रुका नहीं। तो आप क्या समझते हैं कि ये वोट का परिवर्तन नहीं है? और इस बार बता देते हैं कि मोदी को हटाने के लिए और बिहार से पलटू राम को हटाने के लिए यहाँ के बिहार की जनता ने कसम खा चुका है और झारखंड की जनता ने कि अब नहीं चलेगा मोदी का जुमलाबाजी और मंदिर मस्जिद की राजनीतिक। अब चाहिए विकास करने वाला नेता, नौकरी देने वाला नेता, जो आम लोगों से मिले वैसा नेता चाहिए, और उसी का ये जनसैलाब था और हंड्रेड परसेंट वोट में परिवर्तन होगा ये रेला।
बातें ये भी निकल कर सामने आ रही हैं कि संजय प्रसाद यादव जी जो है बांका से लोकसभा चुनाव के लिए जो है नॉमिनेशन हो सकता है, टिकट मिल सकता है। कहाँ तक सच्चाई यार, क्या आपको अगर टिकट मिलता है तो अपनी दावेदारी पेश करेंगे?
देखिए, संजय यादव कोई परिचय के मोहताज नहीं है, और जब बिहार था उसी समय हम निन्यानवे के लास्ट में चुनाव जीत के गए और झारखंड लेके गए, और झारखंड में भी हम लोकसभा लड़ चुके हैं। गोड्डा से दोबारा मिले भी रहे, एक बार ज्वाइंट बिहार में रहे, एक बार झारखंड बनने के बाद रहे। और बांका मेरा स्थानीय घर है, हमारा नेता पहुँचा था, हमारा ड्यूटी था कि मैंने जो है उसका स्वागत करें हम, और स्वागत किए। और जिस तरह से नेता ने हम लोगों को जवाबदेही दिया, उस पर आज जो है गांधी मैदान में जो रेला लेकर के आए, 500 गाड़ी का काफिला जिस तरह से चला, पूरा बिहार और झारखंड के लोगों ने देखा और देश के लोगों ने देखा, तो अपेक्षा तो हर लोग रखता है।
जब हम कुछ नहीं थे, जिला के महासचिव थे, उस समय जो है हमको आदरणीय नेता लालू प्रसाद यादव जी ने गोड्डा से टिकट दिया और सत्रह दिनों में जाकर के हम वहाँ पर फतेह किए और वहाँ से एमएलए बने, मात्र सत्रह दिनों में। हम सोचे भी नहीं थे कि गोड्डा ऐसा जगह से हम एमएलए बनेंगे, क्योंकि आपको भी पता है कि वहाँ में यादवों की आबादी कितना कम है। लेकिन उसके बावजूद भी वहाँ के सारे समुदाय के लोगों ने, सारे गरीब गुरुआ ने मिलकर के सत्रह दिनों में मुझे एमएलए बनने का काम किया। और बांका तो जन जन में है, बांका तो रंग रंग में है। हम समझते हैं कि जो बांका का नौजवानों का आवाज़ है, जो लोगों का आवाज़ है, ये आप खुद दिखा रहे हैं, इसलिए कि हम कुछ नहीं कह सकते हैं। ये निर्णय आदरणीय नेता लालू प्रसाद यादव जी को लेना है और तेजस्वी जी को लेना है कि भाई सीट को लेना। इस मामले में जानते हैं कि तेजस्वी जी एक एक सीट को बड़ी बारीकी से देख रहे हैं और जो जीतेगा उसी को टिकट देगा। और उस पर उनका समीक्षा चल रहा है, उनका भीतर से बहुत सारा सिस्टम है, उनका सारे उनका जो है रिपोर्ट जा रहा है, तो जीतने वाले को ही टिकट देगा, चाहे कहीं से भी हो।
लेकिन आपके सामने जयप्रकाश यादव जी हैं, आप ही के पार्टी के हैं, पहले वो सीट वहाँ से बांका से वो जीते भी हैं, तो क्या लगता है ऐसे में?
देखिए, जयप्रकाश जी बड़े भाई हैं और हम उनका सम्मान करते हैं और वो एमपी रहे भी हैं वहाँ से, कई बार विधायक रहे, मंत्री रहे, भारत सरकार के भी मंत्री रहे। तो ये निर्णय देखिए, बहन है कि सीट निकालना है तो वो निर्णय तो आदरणीय नेता लालू जी लेंगे, तेजस्वी जी लेंगे, तो इस पर हम नहीं कुछ कह सकते हैं ना। मान लिया हमको कहेगा नहीं लड़ना है तो हम थोड़े पीछे हटेंगे।
मतलब दायित्व लेने के लिए आप तैयार हैं?
हम तो कहना कि अगर लड़ना है तो कौन नहीं चाहता। हम तो बताए ना कि हम जब जिला के महासचिव थे तब एमएलए बने थे, फिर एमएलए के बाद एमपी के भी 2002 में हम लड़े जो है, जगदम्बी बाबू जब डेट किए थे तो। और अगर जवाबदेही देगा और उनको लगेगा कि नहीं संजय निकाल सकता है या और संजय से कोई बेहतर कैंडिडेट है, तो वहाँ तो सीट निकालने की बात है ना कि जो अगला है उसको टक्कर मजबूती से कौन देगा। तो जो टक्कर देगा, हो सकता है संजय यादव से भी कोई मजबूत होगा तो उसको टिकट देगा, वो जीतेगा। और हम लोग पार्टी के वफादार सिपाही में से हैं, पार्टी जो निर्णय लेगा हम पार्टी के साथ हैं। आज तक देखें ना कि लोगों ने कितना लालच दिया, बीजेपी के लोगों ने कितना लालच दिया, कितने लोग बदल गए, कितने लोग लालच में चले गए। आपको मालूम है लालू जी ने कितना मानते थे हमारे जो अभी चले गए एमपी बन करके मंत्री हैं भारत सरकार में। आप देखें झारखंड में भी मंत्री बनाया, बिहार में भी मंत्री बनाया और उनको प्रदेश अध्यक्ष तक बनाया। वैसे लोगों ने गद्दारी करके चला गया। तो हम लोग गद्दार व्यक्ति नहीं, हमें भी लालच दिया कि मंत्री बना देंगे, तीन तीन मंत्रालय देंगे, बहुत कुछ देंगे। हम बोले कि नहीं, हमको कुछ नहीं चाहिए, बस लालू प्रसाद यादव जी का सिर्फ आशीर्वाद चाहिए। और हम लोग नेता के डायरेक्शन से चलते हैं, नेता जो बोलेगा वो हम करेंगे। आप देखें कि दो दिन पहले बोला, एक दिन फिर हम पटने आ गए और तीन दिन में जिस तरह से जनसैलाब बांका से आया, और आपके चैनलों के माध्यम से जो आप लोगों ने एकदम सच्चाई चीज़ों को दिखाया, इसके लिए बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं आपको। और ये मैसेज आ रहा है, नेता अपना समीक्षा कर रहा है, फिर नेता जो निर्णय लेगा, हम लोग जिसको टिकट देगा उसके साथ रहेंगे।
तो ये नेता के ऊपर जिम्मेवारी है कि नेता जो डिसीजन लेंगे उनके साथ जो हम खड़े रहेंगे। पार्टी के वफादार सिपाही हैं, टिकट मिले तब भी खुश हैं, नहीं मिले तब भी खुश हैं, अपना काम जो है ये करने के लिए तैयार हैं। और बांका लोकसभा से अगर जनता चाहे और पार्टी चाहे तो जिताने का दम भरने के लिए संजय प्रसाद यादव जी तैयार हैं। तो बने रहे हमारे साथ, ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Express News.